नमस्कार, मैं हूं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं S P N nine news. S P N nine news में आज बात करने वाले हैं यस बैंक की। पिछले बार भी मैंने इस पे बात की थी और मैंने आपको बताने की कोशिश की थी कि आप घबराएं नहीं, क्योंकि हमारे देश की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने समझाया था कि जिन लोगों का पैसा यस बैंक में है वो सुरक्षित है और आप इसे घबराएं नहीं। भले ही जो डिजिटल, जो डिजिटलाइजेशन जो हुआ है और मोदी सरकार की सबसे एक अहम वो भूमिका थी, तो उससे भी उसको लोगों को फ़ायदा नहीं मिल रहा था। एटीएम से लोग पैसे नहीं निकाल पा रहे थे, चेकबुक से पैसे नहीं निकाल पा रहे थे, जिसको लेकर लोगों के मन में डर और शंका थी। लेकिन निर्मला सीतारमण ने जैसे ही लोगों को कहा कि आपका पैसा सुरक्षित है, और इसी वजह से आज लोग अब आराम से उसके यस बैंक के एटीएम को किसी भी एटीएम से यूज़ कर वो आराम से अपने पैसे को पचास हज़ार तक आप जैसा कि जानते हैं वो आराम से निकाल सकते हैं। लेकिन इस पे आम आदमी पार्टी के पूर्व नेता और अभी के मौजूदा में कभी जो है कुमार विश्वास, उन्होंने कहा है कि यस बैंक ने भगवान को धोखा दिया है। अब इसको समझना पड़ेगा आपको और मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि किस तरह से भगवान को इन्होंने धोखा दिया है। जगन्नाथ मंदिर के लगभग 545 करोड़ रुपए यस बैंक में मौजूद थे। अब इसको लेकर कुमार विश्वास ने आपत्ति जताई है और उन्होंने कहा है कि आज के ज़माने में किस पे आप भरोसा करें, क्योंकि लो, लोग नहीं, कुछ ऐसे संस्था हैं जिन्हों जिन्होंने जिन्हों जिन्होंने हमेशा अपने लिए भगवान को भी धोखा देते हैं, तो ऐसे में इंसान का क्या होगा। ये बहुत बड़ा मुद्दा है, ये बहुत बड़ा सवाल भी है, ये बहुत बड़ा बयान इसलिए है कि इसको समझने की ज़रूरत है, पहचानने की ज़रूरत है कि इस छोटी सी बात में कितनी बड़ी बात छुपी हुई है। और ये एकदम बिल्कुल सही बात है, लोगों का पैसा तो डूबता ही है, लोगों का पैसा लेके लोग भाग ही जाते हैं, लेकिन यहाँ तक कि मंदिर जहाँ पे लोग अपनी शांति के लिए, अपनी मनोकामना को पूरी करने के लिए जाते हैं, जब लोग फ्रस्ट्रेट होते हैं तो वहाँ जाते हैं कि वहाँ शांति मिलेगा, भगवान को पूछते हैं। जब उसी का पैसा जब बैंक में होता है और बैंक अचानक आप जानते हैं कि किस तरह से संकट का आ जाता है, क्राइसिस आ जाता है, जिसकी वजह से लोग कितना परेशान हो जाते हैं, तो आप इसे समझ सकते हैं कि कुमार विश्वास का ये एक छोटा सा बयान एक बहुत बड़ा बयान है, जिसको लेकर सोशल मीडिया पे तो बातचीत की ही जा रही है, लेकिन इसे हमें सीखने की ये ज़रूरत है कि जब लोग भगवान को धोखा देते हैं तो आखिर इंसान को देने में कतई जो है उनसे दूर नहीं रहेंगे और उस पर झिझक नहीं रहेगा उनके अंदर और थोड़ा सा भी कुताही नहीं रहेगा। तो मैं आपसे ये फिर से एक बार बता दूं कि yes bank, पीएमसी बैंक, इससे पहले जब नोटबंदी हुआ था तो लोगों के मन में डर था, आशंकाएं थी कि आखिर इस तमाम पैसों को हम कहाँ सुरक्षित रखें, आखिर हमारा पैसा कहाँ सुरक्षित है, क्योंकि जिस पे हम भरोसा करते हैं, जिस पे हम उम्मीदें रखते हैं, वही हमारा पैसा लेके भाग जाता है या फिर हमारा पैसा फंस जाता है। तो लोग सवाल ये करते हैं और लोगों को बोलते भी हैं कि हम पैसा कहाँ रखें। ज-, जो हमें उम्मीद विश्वास दिलाने आते हैं वही लोग हमारे पैसे को लेके चले जाते हैं। तो कोशिश हम ये करेंगे कि इस बयान को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और समझने की कोशिश करें और कहीं ना कहीं विश्वास तो करना ही पड़ेगा, लेकिन आदमी देखे कि आदमी किस तरह तरह का है। खास करके निर्मला सीतारमन जो कह रही हैं कि हमारा पैसा सुरक्षित है, तो वाकई आपका पैसा सुरक्षित है, घबराने की बात नहीं है, लेकिन जो प्राइवेट बैंक है उसे थोड़ा आप होशियार रहें। तो फिलहाल के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त और आप देखते रहें SPN9news। नमस्कार।